पीनबी घोटाले से लगी 11,000 करोड से ज्यादा की चपत से देश अभी उबर भी नहीं पाया था कि एक और घोटाले की खबर ने बैंकिंग सेक्टर को हिला कर रख दिया पीनबी महां घोटाले के बाद अब औरियंटल बैंक ओफ कॉमर्स से करीब 389 करोड 90 लाक रुपे की धोखादड़ी का मामला सामने आया है मामले में दिल्ली के हीरा निर्याता कंपनी के खिलाफ केस्टर्च किया गया है घोटाले पर घोटाले धोखादड़ी पर धोखादड़ी जी हाँ पीनबी के बाद एक और घोटाले ने लोगों के होश उड़ा दिये हैं गुरुग्राम के सेक्टर 32 इस्थित ओरियंटर बैंक ऑफ कॉमर्स में करिम 390 करून रुपे की धोखादड़ी का मामला सामने आया है दिल्ली के हीरा कारोबारी द्वार का दास सेट इंटरनेशनल लिमिटेट पर कति धोखादड़ी का आरूप लगा है कहा जा रहा है कि साल 2007 से 2012 के बीच कंपनी ने OBC से 389 करून का कर्ज लिया था गौर करने वाली बात ये है कि इस कंपनी को भी Letter of Undertaking यानी L.O.U. के जरिये कर्ज दिये गए और वो कर्ज डूप गए बैंक ने 31 मार्च 2014 को कंपनी को NPA के लिस्ट में भी डाल दिया था लेकिन उसके बावजूद भी अखेल जारी रहा NPA की लिस्ट में शामिल होने के बावजूद कंपनी को करूनों का लोन मिलता रहा Oriental Bank of Commerce के AGM स्तर के अधिकारी ने इस मामले की सूचना CBI को पिछले साल 16 अगस्त को दी थी जिसके बाद से कारवाई जारी है इस फरजी वाड़े की गंभीरता को देखते हुए CBI ने दिल्ली के ज्वैलर समित कई लोगों के खिलाफ केस दर्च किया है मामले में CBI ने जिनके खिलाफ केस दर्च किया है उसमें कंपनी के मालिक सभिसेट और रीता सेट के अलावा क्रिश्ण कुमार सिंग, रवी कुमार सिंग समित कई अधिकारी शामिल है कहा जा रहा है कि इनसे जांज टीम जल्द ही पूच्टाच करेगी